हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम सीखेंगे अंडरआर्म्स कैसे करें और उसमें भी अगर किसी को अंडरआर्म्स में इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है ना तो उस प्रॉब्लम को किस तरह से फेस करें और क्या-क्या सावधानी बरतें। तो उसके लिए सबसे पहले हमें अंडरआर्म्स में टेलकम पाउडर लगा लेना है और फिर जो हेयर की डायरेक्शन है ना, उस डायरेक्शन में हमें wax को अप्लाई करना है। यहाँ मैंने ग्रीन एप्पल का wax लिया हुआ है। देखिए इस तरह से हमें wax को अप्लाई करना है। और अंडरआर्म्स में इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम है ना तो वहाँ पे wax बिल्कुल अप्लाई ना करें। फिर हमें स्ट्रिप्स को इस तरह से लगाना है। फिर हेयर की ऑपोजिट डायरेक्शन में इस तरह से स्ट्रिप को खींच के रिमूव करें। आप देख सकते हैं सारे बाल जड़ से निकल जाएंगे। और फिर से वही स्ट्रिप को हमें एक दो बार इसी तरह से लगा के फिर रिमूव करना है, ताकि छोटे-छोटे जो कोई हेयर रह गए ना वो भी निकल जाए। फिर ये जो हुआ है ना उनको प्रॉब्लम, वहाँ पे हमें बिल्कुल wax नहीं लगाना है, उसके आसपास wax लगाए। और wax को हमें हेयर के डायरेक्शन में लगाना है और उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में उसे रिमूव करना है। इस तरह से स्ट्रिप लगाए और उसको ऑपोजिट डायरेक्शन में उसे रिमूव करें। देखिए आप देख सकते हैं सारे हेयर जो है पूरे जड़ से निकल गए हैं और अंडरआर्म्स एकदम क्लियर हो गया है। उसी तरह से हमें दूसरे हाथ में भी उसी तरह से करना है। देखिए पहले टेलकम पाउडर लगा लेना है, क्योंकि अगर पसीना रहेगा ना तो वह हेयर जरा से भी रिमूव नहीं होंगे। देखिए ज़्यादातर इसी डायरेक्शन में हेयर रहते हैं कि ये जो थोड़े हेयर रहते हैं ना वो अलग डायरेक्शन में रहते हैं, थोड़े हेयर अलग डायरेक्शन में रहते हैं। तो हम जहाँ पे उसकी डायरेक्शन ना उस डायरेक्शन में wax लगाएंगे, उसकी अपोजिट डायरेक्शन में हमें स्ट्रिप को खींच के रिमूव करना है। देखिए अब ये जो हेयर की डायरेक्शन है ना वो ऊपर की ओर है, तो हमें wax ऊपर की ओर लगाना है। देखिए पूरे अंडरआर्म्स में हम एक साथ wax लगा के उसे रिमूव करेंगे ना तो बाल निकलेंगे तो सही, लेकिन वो कट हो जाएंगे और वो हेयर जड़ से नहीं निकलते हैं ना, इसलिए डायरेक्टली जल्दी से ग्रो करने लगते हैं। तो इस तरह से छोटे-छोटे सेक्शन लेके अगर आप अंडरआर्म्स या wax करेंगे ना तो सारे बाल जड़ से निकल जाएंगे। I hope ये वीडियो आपके लिए ज़रूर से यूज़फुल रहा होगा। यूज़फुल रहा है तो वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर से करें।